Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है ashish joshi। आपके सिलेबस में दो छोटे छोटे topic हैं, वो आज हम कवर करने वाले हैं। पहला topic है E1 और E2 का कंपैरिजन और दूसरा है आपका इन दोनों का फैक्टर अफेक्टिंग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे E1 vs E2, ठीक है। टेन टेन, अब इन दोनों का हम देखेंगे, ये है E1, ये है E2। देखिए सबसे पहला इनका फुल फॉर्म ये क्या है आपका, एक वन मतलब यूनिमॉलिक्यूलर Elimination Reaction, इसका नाम है यूनिमॉलिक्यूलर Elimination Reaction. इसका है बाईमॉलिक्यूलर, बाईमॉलिक्यूलर Elimination Reaction. पहला तो आपका ये आ गया। उसके बाद नेक्स्ट क्या है आपका E1 में पढ़ा मैंने दोनों दिए हैं, अगर आपको डाउट है तो आप जो है क्लास मेरी देख सकते हो E1 और E2 पे, ठीक है। इसमें कितने स्टेप होते हैं, टू स्टेप, दो स्टेप की प्रोसेस होती है ये। इसमें सिंगल स्टेप, वन स्टेप में ही पूरा काम खत्म हो जाता है, ठीक है। जो देखो कुछ नहीं है, जो जो हमको समझना, इसमें क्या है second order reaction, second order reaction, ठीक है। और इसमें क्या है आपका, नहीं सॉरी, इसमें फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन लगेगी ना, एक ही पे डिपेंड करता है। इसमें क्या है आपका फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, इसमें क्या है second order reaction, second order reaction क्यों है क्या है मैंने सब बता रखा है। अच्छा इसमें और क्या क्या है इनमें, E1 में मेन क्या होता है, मेन रोल प्ले करता है टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर में होती है reaction, high temperature, high temperature plus weak base, weak base. और इसमें टेम्परेचर का कोई रोल नहीं है, बस स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए इसमें, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए। और क्या होता है इसमें, इसमें जो है आपका कार्बोकैटायन बनता है, कार्बोकैटायन फॉर्म होता है, और इसमें नो कार्बोकैटायन। अब चूंकि इसमें कार्बोकैटायन बनता है तो कार्बोकैटायन की वजह से रीअरेंजमेंट हो सकता है, रीअरेंजमेंट, और इसमें कार्बोकैटायन ही नहीं बन रहा है तो रीअरेंजमेंट कहाँ से होगा, तो नो रीअरेंजमेंट, नो रीअरेंजमेंट, ठीक है। तो ये है बहुत अच्छा सा कंपैरिजन दे रखा है E1 versus E2 का। रिवाइज कर देता हूँ, कुछ भी नहीं है इसमें। E1 मतलब होता है यूनिमॉलिक्यूलर Elimination Reaction, E2 होता है बाईमॉलिक्यूलर Elimination Reaction. E1 जो है दो स्टेप की प्रोसेस है, E, E2 जो है वन स्टेप की प्रोसेस है, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है। हाई टेम्परेचर पे होता है, आपको पता है सबसे पहले हाई टेम्परेचर क्या करता है, आपका जो हेलाइड होता है उसको बॉन्ड को ब्रेक कर देता है, ठीक है, सी एक्स बॉन्ड को ब्रेक कर देता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है आपका सेकेंड ऑर्डर में सॉरी इसमें स्ट्रॉन्ग बेस यूज करते काम खत्म हो जाता है। इसमें कार्बोकैटायन बनता है, इसमें नहीं बनता है। इसमें कार्बोकैटायन बनता है इसलिए रीअरेंजमेंट भी हो सकता है, इसमें नहीं होगा रीअरेंजमेंट, ठीक है। इतना सा है आपका E1 versus E2। अब हम बात करेंगे इसके फैक्टर्स पर पे कि कौन कौन सा ऐसा फैक्टर है जो इनको अफेक्ट करता है। Factors affecting elimination reaction, factors affecting elimination reaction लिख देता हूं मैं यहां पर, फैक्टर्स अफेक्टिंग। भाई अगर आप केमिस्ट्री को रोज एक घंटा नहीं दे रहे हो मेरे वीडियो देखने के अलावा, तो आप नहीं कर पाओगे, पहले ही बता रहा हूँ, पहले ही बता रहा हूँ, लिख के ले लो मुझसे एक पेज पे, ठीक है। पेज पे नहीं लोगे तो मैं डीएम, अगर आप चाहते हो मैं आपको डीएम करूँ, मैं डीएम भी कर दूंगा। भाई ये रूल है भाई, इतना मेरे को भी थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है, ठीक है। रोज़ देना जरूरी है इसको, बिल्कुल प्यार करो केमिस्ट्री से, जब तक प्यार नहीं होगा, अंदर से फीलिंग नहीं आएगी, धक धक दिल नहीं धड़केगा केमिस्ट्री को लेके, तब तक मज़ा नहीं आएगा पढ़ाने में। मतलब ऐसा होना चाहिए आप केमिस्ट्री का नाम सुनते ही आपका बिल्कुल एक प्यार उमड़ा है अंदर से, ठीक है। खैर फैक्टर अफेक्टिंग की हम बात करते हैं। देखिए फैक्टर अफेक्टिंग में सबसे पहले आपको पता है क्या होता है। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है नेचर ऑफ लिविंग ग्रुप, ठीक है, L E A V I N G, leaving group, leaving group का nature, nature of leaving group क्या है। देखो आपको पता है बहुत सारे, जैसे फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, आयोडीन हो गया, ठीक है, बहुत सारे ये ग्रुप हैं, हेलाइड्स हैं जो लीव करते हैं, लीविंग ग्रुप है वो, ठीक है। आपको पता है ई वन में क्या होता है, सबसे पहले सी एक्स बॉन्ड ब्रेक होता है, देन उसके बाद सी एच बॉन्ड ब्रेक होता है। E2 में क्या होता है, सबसे पहले सी एच बॉन्ड ब्रेक होता है और उसके बाद बाकी फिर सी एक्स बॉन्ड ब्रेक होता है। अपोजिट है दोनों में, ये भी आप वर्सेस उसमें लिख सकते हैं, ठीक है। अब जो ये सी एक्स बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, सी एक्स बॉन्ड जो ब्रेक हो रहा है वो कैसे हो रहा है, मतलब देखो <coughs> सबसे तगड़ा जो होगा वो होगा, जल्दी जो ब्रेक होगा वो होगा सी एफ, फिर होगा सी सी एल, उसके बाद होगा सी, यहां लिख देते हैं सी बी आर, और लास्ट में होगा सी आई। क्यों? आयोडीन का जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है एज कंपेयर टू फ्लोरीन बहुत कम होती है, पहला। दूसरा, आयोडीन का साइज भी बहुत बड़ा होता है, ठीक है, इसलिए इसको तोड़ने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है। फ्लोरीन का साइज छोटा सा होता है तो टूट जाता है। इसीलिए जब भी आपका E1 मैकेनिज्म अगर हमको कराना होगा, ठीक है, E1 मैकेनिज्म से अगर रिएक्शन करवानी होगी तो हम इन दोनों कंपाउंड का इजीली E1 से रिएक्शन करवा सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर हम सिर्फ इसको हाई टेम्परेचर देते हैं, हाई हीट देते हैं, जिससे एनी हाउ ये ब्रेक हो ही जाएगा, ठीक है। ये तो वैसे ही ब्रेक होने वाला है, तो इसको E2 से करवा देंगे। अगर हम स्ट्रॉन्ग बेस भी डाल देंगे, हाइड्रोजन ब्रेक होके बॉन्ड के हेल्प से जो है ये इजीली ब्रेक हो जाएगा। इसमें हमको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, इसमें हमें हीट देनी पड़ेगी, एकदम भयंकर लेवल से हीट देनी पड़ेगी, ठीक है, तब जाके जो है आपका ये क्या होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा और रिएक्शन आगे फर्दर जाएगी, ठीक है। तो एक चीज तो ये हो गई कि भैया जो लिविंग ग्रुप का नेचर कौन सा है, तो अगर सी बी आर है जैसे, ठीक है, एच बी आर आप अलग कर रहे हो, ठीक है, या सी के साथ ब्रोमीन लगा हुआ है कार्बन के साथ वो अलग कर रहे हो, तो कोशिश ये करना कि ई वन मैकेनिज्म से करने की कोशिश करो तो आपके लिए ही वो बहुत अच्छा होएगा, ठीक है। अब दूसरा है nature and concentration of base, ठीक है, nature and concentration of base, बहुत ही कुछ नहीं है इसमें तो मैं लिखने का भी मन नहीं कर रहा। Nature and concentration of base या नेचर ऑफ बेस भी लिख देते हैं। देखिए आपको पता है बेस कहाँ E1 और E2, बेस कहाँ रोल प्ले करता है, E1 में या E2 में। उसके लिए हमको पढ़ना पड़ेगा E1 में क्या होता है, E2 में क्या होता है। मैं फटाफट बता देता हूँ। देखिए जैसे ये है आपका X है, सेम एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, ठीक है। सबसे पहले E1, ये E1 मैकेनिज्म है। इसमें क्या होता है आपका, ये मैं देखो हजारों बार हाई टेम्परेचर पे इसको हम हीट करते हैं, ठीक है, और वीक बेस इसमें हम यूज़ करते हैं, वीक बेस, ठीक है, वीक बेस। तो क्या होता है, हाई टेम्परेचर की वजह से ये बॉन्ड शिफ्ट हो जाता है और आपको कार्बोकैटायन मिलता है। कैसे मिलता है, इस तरह से मिलता है, ठीक है, सी एच एच। उसके बाद ये फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकंड स्टेप में क्या होता है, बेस यहाँ से जाके इसको खींच लेता है, जैसे इसको खींचता है ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाता है, ठीक है, ये तो पहले ही चला, ये उड़ जाता है पहले, ये हट जाता है यहाँ से, तो क्या हो जाएगा डबल बॉन्ड सी एच। तो ये आपका क्या आ गया, Elimination reaction का प्रोडक्ट आ गया, एल्कीन आ गया, ये एल्केन से एल्कीन आ गया, ठीक है। अब इधर क्या होता है आपका, इधर सेम वही कंपाउंड ले रहा हूँ, इधर क्या हो रहा है, हम स्ट्रॉन्ग बेस यूज कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। स्ट्रॉन्ग बेस, स्ट्रॉन्ग है ये, ये देखिए स्ट्रॉन्ग है, ये क्या करेगा, सीधे यहीं अटैक करके इसको खींच लेगा। जैसे ही ये इसको खींचेगा बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, जैसे ही यहाँ डबल बॉन्ड होगा ये तो बहुत हल्का होता है, तो ये जो है आपका यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और ये चला जाएगा, तो पूरी रिएक्शन एक साथ हो जाएगी। क्या हो जाएगा आपका, सीधे जो है ये कंपाउंड बन जाएगा, ये सिंगल स्टेप की रिएक्शन है, खत्म हो गया। तो अगर आप ध्यान देखोगे, ध्यान से देखोगे तो इन दोनों में बेस कहाँ सबसे ज़्यादा एक्ट कर रहा है, इस वाले में। ये स्ट्रॉन्ग बेस ही सबसे पहले हाइड्रोजन को ब्रेक कर रहा है, इधर तो टेम्परेचर मेन रोल प्ले कर रहा है, इधर बेस रोल प्ले नहीं कर रहा है, ठीक है। तो अगर आप नेचर ऑफ बेस की बात करो तो स्ट्रॉन्ग बेस जो है, स्ट्रॉन्ग बेस यूज होता है आपका E2 मैकेनिज्म में, और यही जो है, यही जो है आपका क्या करता है, मेजर रोल प्ले करता है। उसके बाद है आपका इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, जो यहाँ जो होता है यहाँ पर टेम्परेचर, इसी के साथ एक पॉइंट और आ जाएगा आपका नेक्स्ट, वो आ जाएगा आपका इफेक्ट ऑफ, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, ठीक है। तो टेम्परेचर कहाँ रोल प्ले करता है, इधर या इधर, यहाँ रोल प्ले करता है, यहाँ। देखो जब हम ज़्यादा इसको टेम्परेचर देंगे तभी तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा सी एक्स का, यहाँ टेम्परेचर का कोई रोल नहीं है, तो स्ट्रॉन्ग बेस है, काम खत्म कर देगा स्ट्रॉन्ग बेस ही, ठीक है। तो टेम्परेचर यहाँ रोल प्ले करता है और आपका जो बेस है वो इधर E2 में रोल प्ले करता है। तो ये ऐसे फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं <coughs> elimination reaction को। तो ये जो है छोटी सी वीडियो 9 मिनट की बनी है, 10 मिनट की वीडियो बनी है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.